प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज आ, कल के कार्यक्रम में मैंने जहां आप लोगों को इनकी कुंडली का लग्न चार्ट का अध्ययन किया था, आज इनकी कुंडली के लग्न नवमांश चलित कुंडली के बारे में मैंने कल जिक्र कर रखा था, पर आज जो है वो नवमांश का अध्ययन करूंगा और दशमांश कुंडली। सबसे पहले शुरू करते हैं इनकी कुंडली में। जरा समझिएगा, देखिए एक बात बता दूं शुरू करने से पहले ही, ये कभी भी नहीं सोचना है कि नवमांश कुंडली है तो वो एक एज के बाद जाकर के ही एक्टिव होती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नवमांश कुंडली ऐसी कुंडली है जो वास्तव में हमेशा ही एक्टिव होती है और हमेशा ही जातक को प्रभावित करती है। यहाँ तक कि प्रत्येक ग्रह जो महादशा में होता है, जिस भी ग्रह की महादशा में आप जी रहे हो, वो ग्रह अगर नवमांश कुंडली में कमजोर होता है तो निसंदेह उसके प्रभाव आपके जीवन पे कमजोर देखे जाते हैं या निगेटिव भी होता है उसका असर। यहाँ पे अगर मैंने कल लग्न कुंडली का अध्ययन किया तो आप जरा समझ के देखिए कि नवमांश देखे कैसे जाते हैं। तो उसमें सबसे पहले ये देख लीजिए कि लग्न में यहाँ पे कौन सी राशि बन रही है। तो लग्न भी मकर का बना, यहाँ भी मकर, यानी कि लग्न भी उसी अंक से शुरू हुआ, नवमांश भी उसी अंक से शुरू हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में ये मतलब ये बात सिद्ध हो रही है और पुष्टि इस बात की हो रही है कि जातक की कुंडली में मशक्कत कम करनी है, जीवन सुलभ हो जाएगा, आसान होकर के व्यक्ति बड़े लेवल पे जाकर के अपने आप को स्थापित भी करेगा। और सबसे जो अच्छी बात है वो ये है कि व्यक्ति को अब यहाँ पे मेहनत करने की जो स्थिति है वो और भी बढ़ जाएगी, उसके प्रोग्रेस के दर बढ़ जाएंगे, उसके सफल होने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं, क्योंकि ग्रह फ्लक्चुएशन में नहीं है, लग्न बदल नहीं रहा है, यानी कि यथावत सारी राशियां जो है वो उन्हें मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, डिग्री ऐसी जो स्थित और स्थिति को बना करके रखी हुई है, तो ये एक अच्छी बात हो जाती है। अब आइए आपको और भी निकट से समझाने का प्रयास करता हूं। यहाँ पे लग्न में बुध बैठे हैं और शुक्र को देख रहे हैं। अब ऐसी स्थिति की व्यक्ति की कुंडली में बुध और शुक्र का प्रभाव जरा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे शुक्र और मंगल बारह में थे, इसका प्रभाव मैंने कल बता रखा था। यहाँ पे बुध और शुक्र लग्न में बैठे हैं। अब ऐसी स्थिति में कि अब जातक के जीवन में जैसे ही दाम्पत्य का सूत्र बंधेगा, व्यक्ति के कर्म क्षेत्र में विकास की स्थिति बढ़ेगी, मतलब वो कार्मिकता से और युक्त हो जाएगा और भी उसके कर्म करने के चांस से और उसमें लाभ के चांस बढ़ जाएंगे। पत्नी सुंदर मिलेगी, पढ़ाने वाली बन सकती हैं और अपना खुद का काम करने वाली बन सकती हैं। दूसरी बात है कि पत्नी मुंहफट होंगी, चंचल मानसिकता की होंगी, तीखे नए नक्श होते हैं, सुंदर होती है, क्योंकि स्थिति ऐसी, क्योंकि यहां भी राहु तुला का होकर के बैठा है, यहां भी तुला का होकर के बैठा, ये वर्गोत्तम हो जाता है। शुक्र नौ नंबर की राशि में, मंगल नौ नंबर की राशि में, यहां पे मंगल तीन नंबर की राशि में और शुक्र चार नंबर की लग्न में बुध बैठे हैं जो कि भाग्य के अधिपति। अब जरा विचार करिए तो नवमांश कुंडली में भाग्य भाव का अधिपति लग्न में बैठा जातक के धर्म में जाने की स्थितियां, बुद्धिमान होने की स्थिति, प्रभावित करने की क्षमता तीव्र और बुद्धि से युक्त, क्योंकि वो बुध जो बैठे हैं वो श्रवण नक्षत्र के बैठे हैं, तो यहाँ पे मानसिक चंचलता और व्यक्ति की पत्नी थोड़ी डिल डॉल वाली होती है, ये बात भी दिखती है। अब जरा विचार करिए तो उसको शुक्र देख रहा है जो कि दशम स्थान का अधिपति है और वो जन्म कुंडली का पंचमेश भी है, यानी कि योग कारक स्थिति बना करके यहाँ शुक्र जन्म कुंडली में जहाँ दाम्पत्य में प्रेम और कर्म में सफलता देने के साथ साथ दाम्पत्य को सुंदर और सजीला बना रहे हैं। पर यहाँ पे शनि चंद्रमा का विष दोष, जहाँ चंद्रमा जन्म कुंडली में उच्च के हो रहे हैं जो होते हैं जन्म कुंडली के सप्तम के अधिपति, यानी कि सप्तम के अधिपति पंचम में और पंचम के अधिपति सप्तम में, ये व्यक्ति को प्रेम विवाह की तरफ भी आकृष्ट करने का योग बनाता है। क्योंकि जन्म कुंडली में राहु का प्रभाव यहां है और वो सप्तम भाव से केंद्र में, शुक्र से केंद्र में, मैंने वो प्रेम विवाह वाले कार्यक्रम में बात बताई थी ना, तो वो स्थिति यहां बन रही है। मंगल छठे भाव में बैठे और ये होते हैं जन्म कुंडली के चतुर्थ स्थान के अधिपति। चतुर्थ स्थान के अधिपति का छठे में जाना, दूर से संबंध का आना और दूर विवाह जाकर के करना, क्योंकि राहु केतु का भी प्रभाव है। दाम्पत्य प्रेम से युक्त रहे और गुरु को ढूंढ लीजिए तो आपकी कुंडली में गुरु स्वग्रही होकर के भाग्य भाव को देख रहे हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। दाम्पत्य सुंदर, श्रेष्ठ, मजबूत और यथार्थ से युक्त रहता है। गुरु और शुक्र पत्नी को अनुभवी बनाएंगे और पत्नी के पास ज्ञान, व्यक्ति अगर कभी कुछ किसी भी मुद्दे पे अटके तो अपनी पत्नी का सहयोग आसानी से ले सकता है। मतलब उनकी पत्नी ऐसी हैं जो आपको कुछ भी और किसी भी तरीके के शिक्षा के देने की योग्यता उनके पास है, ये बात दिख रही है। गुरु का प्रभाव उच्च का पड़ेगा, यहाँ पे उच्च दृष्टि से वो स्वग्रही होकर के देखेंगे दाम्पत्य, और दाम्पत्य में आने के बाद आय, दाम्पत्य में आने के बाद व्यक्ति का सामाजिक प्रभाव, दाम्पत्य में बंधने के बाद व्यक्ति की सामाजिक प्रतिष्ठा, आध्यात्मिक उन्नति का मार्ग खुलेगा, ये बात भी दिखती है। गुरु की पांचवी दृष्टि यहां पड़ रही है, सातवीं दृष्टि यहां और नौवीं दृष्टि जन्म कुंडली में यहां पड़ेगी। लाभ की स्थिति भी बनती है क्योंकि यहां के अधिपति मंगल जन्म कुंडली में षडाष्टक में हैं और वो गुरु से केंद्र में आ रहे हैं। लाभ भाव के अधिपति से गुरु केंद्र में, इस वजह से व्यक्ति के समस्त प्रकार की आंतरिक और बाह्य जितनी भी इच्छा की स्थिति होती है वो ठीक होती है। अब जरा गुरु के नक्षत्र को देखिए, यहां गुरु मीन राशि में रेवती नक्षत्र बनती है तो रेवती नक्षत्र में बैठे हैं। अब ऐसी स्थिति में कि व्यक्ति की कुंडली में दाम्पत्य जो है वो फ्लरिश करेगा, प्रत्येक दिन मजबूती को प्राप्त करेगा और साथ ही साथ व्यक्ति के जीवन में वो कई प्रकार से मोक्ष की तरफ व्यक्ति को ले जाने वाला, और एक समय पे ऐसी स्थिति आएगी जहां व्यक्ति सब कुछ छोड़ करके अपने पत्नी को लेकर के अलोन हो जाए, अलग हो जाए, इलोप कर जाए या अलग रहे, या अपने आप को स्वच्छंद विचारों से मुक्त करके अपने आप को बेहतर और अलग पोजीशन पे ले जाकर के स्थापित करते, ये बात भी बनती है। बुध श्रवण नक्षत्र, ये बहुत बढ़िया। और जन्म कुंडली में अगर चंद्रमा और शनि को देखते हैं तो यहाँ पे विष दोष बढ़ा है, पर वो असर कम करेगा, क्योंकि ऐसी स्थिति में कि शनि कृतिका नक्षत्र में और चंद्रमा भी कृतिका नक्षत्र में, आग है वहां और आत्मविश्वास की स्थिति भी है। सूर्य जन्म कुंडली में, जन्म कुंडली में बैठे हैं, कहां? जन्म कुंडली में सूर्य जाकर के बारह में बैठे हैं, इस वजह से वहां पे उसको निगेटिव पक्ष भी मिल रहा है, क्योंकि नक्षत्र का अधिपति वास्तव में बाहर जा रहा है तो वो परेशानी भी करेगा। और वैसे भी वो इस कुंडली का अष्टमेश होता है, इस वजह से वो कई बार व्यक्ति को पेट का रोगी, दाम्पत्य में कई बार पति पत्नी जब भी दाम्पत्य में बंधते हैं तो पेट का रोगी व्यक्ति को बना देता है। मांसपेशियों का दर्द कई बार हो सकता है, रक्त से संबंधित समस्याएं कई बार हो सकती हैं, टेम्परेचर से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। व्यक्ति के पत्नी के साथ जैसे ही व्यक्ति दाम्पत्य के सूत्र में बंधता है उसके दुश्मनों का आना भी लगा रहता है और जाना भी लगा रहता है। अब एक बार इनकी कुंडली में मैं शुक्र अच्छी स्थिति में है, गुरु का प्रभाव है, दाम्पत्य अच्छा है, क्योंकि लग्न के अधिपति शनि की स्थिति अगर देख रहा हूं तो शनि पंचम भाव में बैठे हैं, ये प्रेम को उजागर करेंगे क्योंकि चंद्रमा के साथ बैठे हैं जो कि इस कुंडली का सप्तमेश है, यानी कि लग्न और सप्तम के अधिपति एक साथ बैठे हैं, व्यक्ति प्रेम विवाह भी कर ले तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दशमांश कुंडली में अगर मैं चर्चा करूं तो व्यक्ति का कर्म क्षेत्र कैसा बना, तो कर्म क्षेत्र के लिए अगर देखते हैं तो यहां कन्या राशि बन रही है। दशमांश कुंडली छह नंबर की बनती है, जहां के अधिपति बुध प्रतियोगिता करा रहे हैं और नौकरी आदि में भी व्यक्ति को पदस्थापित करने का प्रभाव दिखा रहे हैं। ऐसी स्थिति में कि अगर जन्म कुंडली में मंगल और बुध एक साथ बैठे हों तो व्यक्ति शिक्षण कला के क्षेत्र में चला जाए, शिक्षण के क्षेत्र में चला जाए, कंप्यूटर आदि के सेक्टर में चला जाए, बैंकिंग से संबंधित समस्याओं में अपना कोई सॉल्यूशन देना चाहे वो दे सकता है, कॉमर्स आदि के क्षेत्र में भी अगर जाना चाहे तो जा सकता है। साथ ही साथ जन्म कुंडली में कर्म क्षेत्र के बारे में अगर विचार करूं तो सरकारी क्षेत्रों से जुड़ करके काम करने वाला, पर व्यवसाय का भी क्षेत्र ठीक रहेगा, कमजोर नहीं है। व्यक्ति कुछ भी करे, मैंने जैसे कल ही बात कही थी कि व्यक्ति जिस भी क्षेत्र में अपना हाथ डालेगा उसमें से सोना निकाल लेगा। ये स्थिति अच्छी है क्योंकि दशम भाव के अधिपति जो बनते हैं शुक्र, वो मूल नक्षत्र के बैठे हैं और वहां पे वो ऐसी स्थितियों में ले जाकर के स्थापित कर रहे हैं जहां पे ये राहु स्वयं बैठे हुए हैं कि व्यक्ति को बब्बर बना देंगे। कर्म क्षेत्र में व्यक्ति बहुत आगे जाता है। अब ये चूंकि इस वजह से कई बार समझने वाली बात हो जाती है कि आप कौन सा काम करना चाहते हो, दिमाग कौन से क्षेत्र में ज्यादा जा रहा है, दशा कौन सी चल रही है, किस प्रकार की दशा में व्यक्ति कौन सा काम करेगा, इस वजह से उसी समय पे व्यवसाय का चयन करना चाहिए। उस समय जरूर ही अपनी कुंडली एक बार दिखा लेनी चाहिए। ऐसे आपकी कुंडली में कर्म क्षेत्र देख रहा हूं तो आपका कोई भी काम थोड़ा बहुत रुक रुक करके या फिर उसमें विलंब की स्थिति बने या प्रतियोगिता करनी पड़े, इसकी भी बात बनती है। मतलब ये स्थिति है कि व्यक्ति का काम एक बार में ना हो, तीसरे बार में हो, ये बात बन रही है। नौकरी वगैरह की स्थितियों में अगर देखता हूं तो बैंकिंग सेक्टर और कुर्सी पे बैठ करके कोई भी काम अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। कोडिंग डिकोडिंग का काम करना चाहते हैं कर सकते हैं। जो भी काम हो, आप कुर्सी पे बैठ करके अपना हाथ चलाना हो, दिमाग चलाना हो, ये काम आप कर सकते हो। अब एक बार इनकी कुंडली में मैं डी सेवन चार्ट अगर बता दूं, व्यक्ति के संतान कैसे हैं तो संतति के बारे में अगर विचार करें तो पंचम भाव लग्न कुंडली का शुक्र का बनता है, जिसके अधिपति उसे जाकर के बारहवें भाव में मंगल के साथ बैठे हैं, जो कि जन्म कुंडली का सुखेश है। योग हैं पर क्योंकि गुरु भी देख रहे हैं पर बारहवें के हैं, इस वजह से यहाँ पे संतति वाले भाव को यहाँ पे, क्योंकि कारक क्षेत्र जो है वो जन्म कुंडली में गुरु का बनता है और बुध भी यहाँ के अधिपति, बुध भी यहाँ के कारक होते हैं पंचम भाव के, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को चूंकि वहां पे सूर्य का प्रभाव, बुध का प्रभाव, भाग्येश देखा, गुरु देखे, नैसर्गिक रूप से गुरु की दृष्टि अगर यहां पे पड़ रही है तो निसंदेह व्यक्ति को पुत्र सुख की प्राप्ति हो जाती है, संतान में संतान का सुख देखा जाता है। पर अगर हम वही डी सेवन चार्ट में देख रहे हैं तो वहां पे लग्न के अधिपति जो चंद्रमा बन रहे हैं वो ग्रहण में है। डी सेवन चार्ट में कर्क राशि बनती है जिसके अधिपति दशम भाव में राहु के साथ बैठे हैं और पंचम भाव में गुरु अकेले। ऐसी स्थिति में कई बार ये जातक को संतति से संबंधित कष्ट भी देने वाली स्थितियों में ले जाते हैं। कभी-कभी बिल्कुल ही ना हो और कभी-कभी हो तो कमजोर हो या रुग्ण हो या कमजोर, उसके स्वास्थ्य को कमजोरी में देखा जाता है, ये बात भी दिखती है। बुध और राहु का प्रभाव जन्म कुंडली के चतुर्थ भाव पे है डी सेवन चार्ट में। ऐसी स्थिति में व्यक्ति की कुंडली में अगर लग्न के अधिपति सुख भाव को देखेंगे, हालांकि वो ग्रहण में है और इनकी कुंडली में चंद्रमा जो था वो मैंने आपको लोगों को बताया था कि कैसे हैं, शुक्ल पक्ष के द्वादशी के शुभग्रह होकर के बैठे हैं, तो ऐसी स्थिति नहीं है, व्यक्ति को सुख मिल जाएगा, संतति का सुख है पर हो सकता है कि विलंब हो। तो ऐसी स्थिति जीवन में ना बने, इस वजह से व्यक्ति को चाहिए कि वो कुंडली मिला ले। पर ज्योतिषी चाहे कोई भी हो, वो आपको बिना कुंडली मिलाए विवाह करने को नहीं कहेगा। इस वजह से कुंडली मिला करके ही आगे बढ़ने की आवश्यकता बनती है। इनकी कुंडली में दशाओं की बात अगर करते हैं तो कौन से ग्रह की दशा शुभ ग्रह और अशुभ ग्रहों के प्रभाव में देखें तो आपकी कुंडली के लिए सूर्य न तो शुभ ग्रह होते हैं न अशुभ ग्रह होते हैं, इस वजह से वो सामान्य परिणाम देंगे। मंग चंद्रमा अशुभ ग्रह बनते हैं कर्क लग्न की कुंडली के लिए, मंगल अशुभ, बुध शुभ ग्रह के प्रभाव में आते हैं, गुरु जन्म कुंडली में अशुभ। मकर लग्न की कुंडली इसलिए थोड़ी कमजोर हो जाती है क्योंकि जरा विचार के जिस कुंडली में गुरु का ही सहयोग ना मिले, सूर्य का ही सहयोग ना मिले, चंद्रमा का ही सहयोग ना मिले, तो तीन ग्रह तो ऐसे ही निकल गए, तो एकमात्र ग्रह शुक्र शुभ ग्रह के रूप में बुध, गुरु बचते हैं, शुक्र बचते हैं और बुध बचते हैं, ये दोनों ग्रह। तो अगर इन दोनों के ऊपर दारोमदार बने और शनि अगर थोड़े भी कमजोर हो जाएं तो कुंडली को कमजोर मिल जाती है स्थितियां, क्योंकि गुरु की जो मूल त्रिकोण राशि है वो बारह में फंस जाती है और यहाँ पे उनकी गौण राशि बनती है जो मेहनत कराने के लिए जानी जाती है। तो खाली व्यक्ति मेहनत ही करता चला जाता है और उसके भाग्य का प्रभाव अगर भाग्येश कमजोर हो तो भाग्य का बल थोड़ा मिलता नहीं है, तो ये स्थिति बनती है। पर इनकी कुंडली में राहु केतु की अगर बात करते हैं तो राहु इनकी कुंडली के लिए कमजोर नहीं है, केतु थोड़े अशुभ हो सकते हैं। यहाँ पे माता के साथ कई बार वैचारिक मतभेद, माता के स्वास्थ्य को परेशानी, घर से दूर रहने की स्थितियां, धन कमाने के लिए बाहर जाना, ये सब स्थिति बना रहे हैं। अब एक बार इनकी कुंडली में मैं ग्रह दशा पे चर्चा कर दूं, कौन से ग्रह की दशा चाहे महादशा में हो चाहे अंतर में हो कैसा फल देगी। सूर्य अच्छे परिणाम देंगे, आधा ही करेंगे पर अच्छा करेंगे। चंद्रमा इनकी कुंडली में 25% का परिणाम करेंगे अच्छाई के तौर पे और बुराई के तौर पे भी। बुराई के तौर पे चूंकि वो सप्तम के अधिपति होकर के, तो जब भी चंद्रमा की दशा आएगी तो वैचारिक मतभेद पत्नी के साथ बनेंगे और वो उसी दशा में ठीक भी हो जाएंगे, मतलब वो लंबा नहीं खींचेगा। मंगल की दशा में अगर देखता हूं तो मंगल और बुध दोनों की दशाओं में आपकी कुंडली में स्थितियां कमजोर नहीं हैं, क्योंकि मंगल भी अच्छे बैठे हैं, यहाँ के अधिपति होकर के पंचमस्थ शुक्र के साथ केंद्र त्रिकोण राजयोग लगा रहे हैं, पर बारह में है वो विदेश जाकर के व्यक्ति काम कर ले तो अनुकूल स्थितियां बनेंगी। अगर घर से दूर जाकर के कोई भी काम करना चाहते हैं निसंदेह कर लेना चाहिए।
बुध और मंगल की दशाएं अच्छी, गुरु की दशा सामान्यतया ठीक ठाक, शुक्र बहुत अच्छे, मतलब इनकी दशा जातक के लिए हमेशा ही अच्छी साबित होगी। राहु और केतु की बात करता हूं तो वो भी सामान्यतया परिणाम में राहु बहुत अच्छे परिणाम देंगे, केतु थोड़े सामान्य परिणाम देंगे। अगर इसी कुंडली में मैं होरा कुंडली की चर्चा कर दूं तो सारे के सारे ग्रह इनकी कुंडली में सूर्य के होरा में जाएंगे। ये देखना बताऊंगा मैं आगे आप लोगों को कि कैसे होरा कुंडली देखी जाती है। पर एकमात्र ऐसे ग्रह के रूप में शनि को मैं देख रहा हूं जो मकर लग्न की कुंडली के लिए लग्नेश हैं, ये सामान्य जाएंगे। इनके परिणाम को हम न तो बुरा कहेंगे और न ही अच्छा कहेंगे, पर चूंकि वो लग्नेश हैं, लग्न के अधिपति होकर के जाकर के धन भाव में बैठे हैं, व्यक्ति की कुंडली में शनि की दशा में से धन की समस्या नहीं होगी। हाँ, उसको कई बार कंजूस बना देते हैं, व्यक्ति अपने ही ऊपर कई बार ज्यादा खर्च करता है, दूसरों को नहीं देता है। पैसे किसी को देने की स्थिति नहीं है, किसी पे भरोसा करने की स्थिति नहीं है, किसी पे भरोसा करने से पहले दस बार विचार करिए। और एक बात और बता दूं तो आपकी कुंडली में भवन, वाहन, इन सब चीजों का सुख है, दाम्पत्य का सुख अच्छा है, परिवार का सुख अच्छा है, माता के स्वास्थ्य को थोड़ा सा परेशान और माता को चिंता से युक्त देख रहा हूं, इसलिए घर में शिव जी की पूजा, बजरंगबली के सुंदरकांड का पाठ ये करना चाहिए। सूर्य की पूजा आपको कर लेने से ऐसे आप नैतिक तत्वों से कभी भी कमजोर नहीं होंगे। व्यक्ति कभी भी चाहे किसी भी विकट परिस्थिति में हो जाए, कभी भी किसी का गला नहीं काटेगा। ये बात बनती है। अब तो सारी चीजें बता चुका हूं, अब क्या बताऊं, कुछ तो छूट नहीं रहा है। राशियां कौन कौन सी अच्छी होंगी इनके लिए वो भी कल बताया था शायद मैं। वृश्चिक राशि अच्छी होगी, कन्या राशि अच्छी होगी, और उसके बाद आपकी कुंडली के लिए जो एक अच्छी राशि और हो सकती है वो हो सकती है कर्क राशि और वृषभ राशि। ये चार राशियां आपकी कुंडली के लिए अच्छी होंगी। कभी भी झगड़ा वगैरह करना हो तो सिंह राशि वालों से बच के रहिएगा, और उसके बाद मिथुन राशि वालों से बच के रहिएगा। ये बात बनती है। झगड़े लड़ाई की स्थिति में आप कभी भी हारेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि मंगल की दृष्टि जो है वो जन्म कुंडली के अष्टम भाव पे है। यहाँ पे बुध की राशि बन रही है जो अपने भाव से भाग्येश होकर के भी जन्म कुंडली में गुरु और सूर्य के साथ बैठा है। उसके पास बल है, वो बलवान है, ठीक है, कमजोर नहीं है। लाभ का अधि भाग्य का अधिपति होकर के लाभ में बैठा है। ये महाभाग्यशाली योग के निर्माण भी बन रहे हैं। कुंडली खराब नहीं है, कुंडली बड़ी अच्छी है, बेहतरीन है। इस कुंडली में सबसे अच्छे राहु, सबसे अच्छा भाव एकादशवां भाव बहुत पुष्ट बन रहा है। ये बात बनती है। अब कुछ इसी तरीके से आपकी कुंडली का समापन करूंगा। आगे भी अगर कोई बात पूछनी हो तो निसंदेह मुझे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।